हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो मैं चैनल एसम्टो मैस्वर्ड फ्रेंड्स पिछले कुछ वीडियो से हम गूगल फॉर्म के बारे में सीख रहे हैं और आज का वीडियो भी उसी के ऊपर है लेकिन आज हम सीखेंगे कि जो ऑनलाइन टेस्ट लेने के बाद स्टुडेंट का जो तो आपको प्ले स्टूर में जाके यहाँ पर टाइप करना है गूगल शीट करना है तो यह सामनी समें से लिकरा आपको गूगल फॉसी को अब को डाउनल्वोड गरना है अभी में इसको एसको ओपन करते हौं ऑपन करने के बाद आपको यहां पे जितने भी अपने अपने वह सारे यहां पर दिखेंगे, जिस फॉम को आपको edit करना है, manage करना है, उस फॉम को आपको open करना है, आपको बार बार गुगल राव में जने की ज़रूरत नहीं है, responses check करने के लिए, अब यहां पर मैंने एक form open किया है, सबसे पहले तो आपको form को rename करना है, तो यहां पर form responses 1 लिका है उदर जाओ और रिनेम करो ठीकिकिए यहां पर आपको जो और आम देना है पर दे सकते हैं जैसे कि अभी यह मैंने प्रैक्टिस टेस्ट लिया था तो यहां पर मैंने प्रैक्टिस्ट को इसे नाम देते हैं ठीकिए ओके किसी बहुत सारे होते हैं teachers के पास तो confusion होता है इसलिए कभी भी पहले rename करो file ठीक है अभी हम सीखते हैं formatting formatting कैसे करते देखो सब्स आपको यह जो name वह रेड कलर में चाहिए तो आपको क्या करना सबसे पहले select करना है ठीक है यह इसे देखो उसको मैंने पहले सिलिट कर लिया क्या करें मैं मुझे डॉट था उसको पकड़ किया करना है नीचे की तरफ ड्रैक करना है अभी इसको हमें कलर करना है पहले बोल्ड करना है तो आप यहां से कलर ले सकते जिसके अभी मैंने रेड कलर ले लिया ठीक है आपको कुछ बैग्राउंड कलर देना है तो यहां पर देखो feel color का option है जो bucket जैसे दिख रहा है आपको यह आप वहां पर एक बार चेक करोगे तो आपको समझ में आएगा यहां से suppose मैं यह color लेती हूँ यह color लेती हूँ बस आपको यह दिखाने के लिए ले रही हूँ अभी इसमें भी देखो outline नहीं बॉर्डर नहीं है तो अभी आपको इसको border लगा देनी है तो अभी मैंने उपर की तरफ प्लिक किया तो यह सारा select हो गया तो यहां से जो box था उ सारे को क्या जाएगी border आ जाएगी ठीक है आप इसको zoom in zoom out करके देखोगे तो आपको देखेगा यह देखिए मैंने क्या किया है पुरा है अभी चोटा देखेगा उसको थोड़ा सा zoom out करोगे तो यह आपको handwriting बड़ी देखेगी ठीक है उसी तरफ दरी लिका है उपर यह क् अब होता है तो उसको ảyk sterna i se कर सकते दो उसको पकड़ के right की तरह उसको कीचना है क्या हो गया जो कॉलम रेवा बड़ा हो गया यह इतना बड़ा कॉलम नहीं चाहिए तो आप उसको क्या कर सकते हो पकड़ के उसको अंदर की तरफ खीश सकते हो ठीक है यह देखी इस प्रकार से आपको उसको अंदर की तरफ खीश सकते हैं समझ में आ रहा है आपको अभी नेक्स्ट यह हो गया फॉर्मेटिंग और आपको फ तो आप यहां से सेंटर का उप्शन चूज़ कर सकते हो तो यह सारे नेम क्या हो गए सेंटर में आ गए उसके बाद अभी यहां पे आप त्री डॉट पे क्लिक करोगे सब्सकों को कोई एक नाम सिलेट करना है फाइन करना है नहीं मिल रहा है बहुत सारा डेटा है तो कभी करना है कि नाम सिलेक्ट हो गया वही जो सेल है वह सेल तो ऐससे क्या कर सकते हो चैक भी कर सकते हो फाइन कर सकते हो similarly यहाँ पर मैं टिक करती हूँ फिर इसे देखो आपको जो भी changes करने जो option चाहिए जब तक आप select नहीं करोगे तब तक option आपको दिखा ही नहीं देंगे ठीक है अभी main तो इसमें होता है filter लगाना filter क्यों लगाते हैं अभी देखो यहाँ पर A B दो division के student से तो आपको filter करना पड़ेगा तो यहाँ पर जो division लिखा है मैंने उसके उपर क्लिक किया फिर से three dot के उपर जाओंगी मैं तो यहाँ पर create filter तो यहाँ पर create करने के बाद यह देखो मैंने फिर से उसके उपर क्लिक किया अभी सब्सक्राइब को सिर्फ A के बच्चे चाहिए दीखने चाहिए तो B को अब हटा दो सिर्फ A को टिक करो और यहाँ से जो आप इस और फिल्टर लिखा है वहाँ से मैंने close कर दिया अब यहाँ पर देखो सारे A standard के बच्चे आ गए ठीक है उसमें भी और देखो यहाँ पर फिल्टर के उपर और सिर्फ थर्ड के चाहिए अभी देखे सिर्फ थर्ड के बच्चा आपको दिखेंगे दिख रहा है आपको देखे थर्ड एक है तो यह फिल्टर करना बहुत ज़रूरी है अभी फिर से मैं इसको सिर्ट करते हूं यहाँ से देखो मैंने एक उपर क्लिक किया अभी इसमें आपको और सा यह देखो यहाँ से साइस क्या हो सकती पर की इंग्रीज हो सकती ही यहां से टेक्स कलर फॉन पर चेंज कर सकते हो ठीक है यहाँ से मैं सब्कोवज अभी यह ले रहे ही फॉन ठोड़ और जो भी आपने फॉर्मेटिंग की है वो आपको नहीं चाहिए तो आप क्लियर फॉर्मेटिंग कर सकते हो देखो अभी पूरा क्या हो गया है तो आपको यह समझ में आया है एक्शली बताने के लिए और बहुत कुछ है लेकिन फिर वीडियो काफी बड़ा हो जाएगा तो मैं ने स्रिए मेन मैन ठींग है जो करना बहुत ज़रूरी है टीचर्स को तो वही मैं आपको बताया है और अभी इसको सेव के से करते यह भी बहुत इंप्रेंट है तो सेम थी सब्सक्राइब बाइजुन भागे है वहम नेक्स ट्रॉडियो में सिखेएंग तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है इन्फर्मेटिव लगा है तो प्लीज फ्लीज इसे लाइक करें कमें शेयर किजिए और चैनल प्रक्राइब भी किजिए और साथ में बेल आइकान भी प्रेस किजिए तक कि जब भी में कोई नए वीडियो अप्लेड करूंगी तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए थैंक्यू सो मच